मित्रू ये कहानी नाइकी देवी रानी की है जिन्होंने मुहम्मद गौरी को नाको चने चबवा दिये नाइकी देवी ने अकेले अपने दम पर मुहम्मद गौरी को भागने के लिए मजबूर कर दिया था जिसके बाद मुहम्मद गौरी ने पंदर सालों तक गुजरात की तरफ देखने की हिम्मत तक नहीं की नाईकी देवी एक विरांगना जिनकी सुन्दर्ता के कई किस से इतिहास में कैदे महराजा शिव चित्ता परमांडे की बेटी नाईकी देवी बच्पन से ही युद्ध कला में निपून थी और समय के साथ साथ कुशल कुट नितिग्य भी बन गई थी नाईकी देवी का विवाह अजय पाल सिंग के साथ हुआ और वहा गुजरात की रानी बन गई लेकिन 1176 इस्वी में आजये पाल सिंग के हत्या उन्हें के अंग रक्षकों ने की थी जिसके बद रानी नाईकी देवी ने अपने पुत्र के साथ राज्य के सत्ता संबाली उस वक्त मुहम्मद गौरी की बुरी नजर रानी नाईकी देवी के सामराज्य पढ़ थी अंगना ने ऐसा सबक सिखाया कि मुहम्मद गौरी बुरी तरह से परास्थ हो गया था 1178 इस्वे में रानी नाईकी देवी ने गुजरात की राजधानी अनहिल वाड़ा से 40 किलोमेटर दूर आबू परवत के पास मुहम्मद गौरी के खिलाफ युद्ध लड़ा था उस वक्त मुहम्मद गौरी ने रानी नाईकी देवी को संदेश भिजवाया था कि रानी और उसके बच्चों के साथ साथ राजध की सभी महिलाओं एवं कन्याओं को धन दाउलत समेत मुझे सौपदू लेकिन रानी नाईकी देवी ने मुहम्मद गौरी को सबक सिखाने का प्रण लिया और उसे युद्ध में बुरी तरह से हरा के अपने राजध से भागा दिया है मित्रों हमें अपने देश के विरंगनाओं पर गर्व हैं क्योंकि इन्होंने अपने राजध और अपने देश के मरते दम तक रक्षा की